बता दें, कुल्लू में आज एचआरटीसी पेंशनरों ने जो है आक्रोश रैली निकाली और इसमें धरना प्रदर्शन किया। डीसी ऑफिस तक ये रैली थी। इसमें यह कहा गया कि प्रदेश कार्य समिति की बैठक 24 जून को मंडी में हुई थी, उसमें जो चर्चा की गई थी उसमें मांग पत्र दिया गया है। 15 जुलाई से पहले जो वार्ता के लिए बुलाने को कहा था उन्होंने बुलाया नहीं, लेकिन अब भी अगर एचआरटीसी ने जल्दी इनको नहीं बुलाया तो प्रदेश भर में ये प्रदर्शन होंगे और आगा जो विधानसभा का सेशन आ रहा है, मानसून सेशन, उसका घेराव भी होगा। दूसरी तरफ एक जो नई बात है वो ये कि जो जेसीसी की बैठक एचआरटीसी की 18 तारीख को होनी थी वो टल गई है और अब अगली बैठक की जो डेट है उसका इंतज़ार किया जा रहा है कि कब डेट मिलती है और कब ये आगे इसमें इस तरह का जो बैठक और उसमें जो मसले हैं वो सुलझाए जाते हैं। अगली बात अगर करें तो वो है मोटर व्हीकल एक्ट में जो चेंज हुआ है उसका, और ये हिमाचल सरकार ने, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने, प्रिंसिपल सेक्रेटरी आर डी नजीम ने ये ऑर्डर किया है। इसमें ये कहा गया है कि जो यदि कोई गाड़ी जिस जो अन्य राज्य में रजिस्टर्ड है, हिमाचल में देय किसी भी तरह का टैक्स दिए बिना बिना अनुमति से हिमाचल में चलती हुई पाई गई तो पहली बार जो अपराध है उसमें बीस हजार रुपये हल्के गाड़ियों के लिए और पचास हजार रुपये बड़ी गाड़ियों के लिए जो जुर्माना लगेगा। और अगर दूसरी बार गाड़ी पकड़ी जाती है तो चालीस हजार छोटी गाड़ी के लिए और एक लाख बड़ी गाड़ी के लिए जो पेनल्टी है वो वसूली जाएगी। इसके लिए मोटरयान कराधान अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा सतारह चार के प्रावधान के तहत राज्य सरकार ने ये व्यवस्था की है जिसको नोटिफाई कर दिया है। इसीलिए हिमाचल से बाहर से जो टूरिस्ट व्हीकल या बाकी व्हीकल्स आ रहे हैं, कमर्शियल व्हीकल भी, उनको ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि अब टैक्स में ये परिवर्तन हो गया है और अब अगर कोई ऐसी गाड़ी यहाँ पकड़ी गई तो फिर उसमें पेनल्टी जो है वो रूटीन से ज़्यादा होगी और इसीलिए इसमें ध्यान देने की ज़रूरत है। अगली बात करते हैं अब जेल वार्डन के एग्ज़ाम की। उससे पहले JOA IT 817 को लेकर अपडेट आपको देनी है। देखिए, जो जो JOA IT 817 का मामला है, कल हमने आपको बताया था कि हमीरपुर आयोग जो राज्य चयन आयोग है उसके बाहर उन्होंने प्रदर्शन किया था। इधर राज्य सरकार से ये अनुमति का इंतजार है कि रिजल्ट कब घोषित करना है। दूसरी तरफ जो राज्य चयन आयोग के चेयरमैन हैं वो एक बार फिर से one to one form verify कर रहे हैं। इस सब के बीच में JOA IT 817 के अभ्यर्थियों ने राज्य चयन आयोग के बाहर तंबू गाड़ दिया है और वहां पे टेंट लगाकर धरना दे दिया है रिजल्ट घोषित करवाने के लिए, क्योंकि ये कह रहे हैं कि इनको बार बार ये कहा जा रहा है दो चार दिन में रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, आज तक रिजल्ट आया नहीं, इसीलिए इनके पास वहां तंबू लगाना, धरना देने के अलावा और कोई चारा नहीं था। अब ये चीज़ भी अनफॉर्चुनेट है, रीज़न आप किसी भी तरह का मानिए, रीज़न चाहे जो मर्जी हो, चाहे पेपर लीक हो, चाहे चुनाव हो, चाहे आचार संहिता हो, लेकिन इस प्रदेश में पढ़े लिखे युवाओं को पेपर के लिए तैयारी करने और रिजल्ट घोषित करवाने के लिए भी धरना देना पड़ रहा है। ये बहुत अनफॉर्चुनेट है और राज्य सरकार को अब क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट नहीं है, इन मामलों को एक बार डिसीजन लेकर प्रोसेस करना चाहिए ताकि इस तरह का जो मैसेज है वो यंग जनरेशन में ना जाए। अगली बात करेंगे और वो है जो जेल वार्डन के एग्जाम की। 91 जेल वार्डरों के पद भरने के लिए 28 जुलाई को रिटन एग्जाम होगा। इसके लिए शिमला, मंडी और धर्मशाला में तीन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। 2620 अभ्यर्थी इसके लिए हैं, जिनमें 2343 पुरुष और दो सौ तिहत्तर महिला हैं। ये कॉल लेटर सबको भेज दिए गए हैं। ये सूचना जेल की तरफ से आई है। अब बात करते हैं पीजीआई किसको सरकार ने भेजा है। देखिए, पीजीआई में एक अपॉइंटमेंट हुई है, एचएएस अधिकारी 2015 बैच के हैं और पछाद में ये एसडीएम थे डॉक्टर संजीव कुमार धीमान। इनको पीजीआई में सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की पोस्ट पर भेजा गया है तीन साल की अवधि के लिए। इससे पहले जो एचएएस अधिकारी हमारे यहाँ आईएएस हो गए थे पंकज राय, उनको पीजीआई भेजा गया था और उनके जाने के बाद हिमकेयर से लेकर हिमाचल से जो केसेस जाते हैं उनको प्रोसेस करने में और उनको रिलीफ दिलाने में उनका काफ़ी योगदान रहा है। तो अब दूसरे अधिकारी जो हैं वो पीजीआई में भेजे गए हैं। अब चार नए डीजीपी राज्य सरकार ने आज बनाए हैं और उनमें जो प्रमोशन ऑर्डर चीफ सेक्रेटरी की तरफ से हुआ है, इसमें ये उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इनको director general of police in level 16 of pay matrix दिया गया है और इसमें श्री अनुराग गर्ग उन्नीस सौ तिरानवे बैच के, अशोक तिवारी उन्नीस सौ तिरानवे बैच के, ऋत्विक रुद्रा उन्नीस सौ तिरानवे बैच के और राकेश अग्रवाल उन्नीस सौ चौरानवे बैच के, इन सबको डीजीपी रैंक में प्रमोट किया गया है। इनमें से पहले तीन जो है उनको परफॉर्मा बेसिस पे प्रमोशन मिलेगी क्योंकि वो भारत सरकार में है ऑलरेडी, और राकेश अग्रवाल क्योंकि हिमाचल में है तो उनको रेगुलर बेसिस पे यह प्रमोशन मिलने वाली है। जहां तक बात है जो डीजीपी प्रिजन है संजीव रंजन ओझा, ये 1989 बैच के हैं और इनको जो सीआईडी, डीजी सीआईडी का चार्ज अलग से दिया गया है जेल के साथ, तो ये एक अलग एक डेवलपमेंट है। जो सीआईडी का चार्ज जो है वो अब ओझा साहब को अलग से दिया गया है। इसके साथ अगली बात करें तो वो यौन शोषण का जो मामला है उसकी बात कर लेते हैं। ये जो मामला है ये रोहड़ू का आया है। प्राइमरी स्कूल के सात नाबालिग बच्चों, प्राइमरी स्कूल में ऑब्वियसली नाबालिग होंगे, इनमें से दो जो हैं वो छात्र हैं, पांच छात्राएं हैं। एक व्यक्ति पर जो गलत तरीके से छेड़खानी के आरोप इन्होंने लगाए हैं। ये शर्मनाक घटना जो है वो चाइल्ड हेल्पलाइन के माध्यम से सामने आई है। पुलिस में चाइल्ड हेल्पलाइन शिमला 1098 में ये शिकायत पहले आई और उसके बाद जो आगे आगामी कार्रवाई इसमें की गई, फिर बच्चों से पूछा गया तो उन्होंने शिकायत की। पुलिस ने पोक्सो एक्ट के तहत गांव के एक व्यक्ति पर यह मामला दर्ज किया है और इस व्यक्ति की जो डीएसपी रोहडू है रविंद्र नेगी, उन्होंने मामले की पुष्टि की है। आगामी छानबीन के बाद ये अरेस्ट होगी और जो भी इसमें आगे अपडेट आएगा, उसकी जानकारी हम आपको देंगे। अनफॉर्चुनेट ये है कि इस तरह के मामले रुक नहीं रहे हैं और बार बार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं सरकारी स्कूलों में भी। मिड डे मील में एक नई एडिशन होने वाली है और आप इसको एक तरह से कुछ भी मानिए, भारत सरकार ने प्रधानमंत्री के नाम पर ऐसी स्कीम शुरू की थी। हिमाचल सरकार ने मुख्यमंत्री बाल पोष बाल पौष्टिक आहार योजना के नाम से नोटिफिकेशन आज की है और ये जो यह नर्सरी से आठवीं तक प्रधानमंत्री पोषण निर्माण स्कीम चल रही है मिड डे मील को करने के लिए। आगे इसमें न्यूट्रिशनल स्टेटस स्कूल स्कूल के एलिमेंट्री लेवल पर देने के लिए मतलब ये भी आठवीं तक की होगी। मुख्यमंत्री बाल पौष्टिक आहार योजना शुरू हो रही है और इस योजना के तहत हफ्ते में एक दिन बच्चों को बॉइल्ड एग दिया जाएगा या फिर फ्रूट में बनाना या एप्पल दिया जाएगा। महीने में चार दिन ये मिलेगा। जो अंडा खाते हैं उनको अंडा, जो अंडा नहीं खाते वो केला, जो केला नहीं खाते उनको सेब दिया जाएगा। और ये जो जो इसकी परचेज है ताकि वो फ्रेश रहे, ये जो परचेज है वो लोकल लेवल पर होगी। पर चाइल्ड पर डे सात रुपए इसके लिए मिड डे मील में अलग से ऐड किए जा रहे हैं। शिक्षा सचिव राकेश कंवर ने आज इस बारे में पॉलिसी की नोटिफिकेशन जारी कर दी है। अब आपको बताते हैं कि कितने स्कूल बंद होंगे और हेडमास्टर और प्रिंसिपल भी क्यों पढ़ाएँगे। देखिए, कैबिनेट की बैठक 25 को होने जा रही है और इस बैठक के लिए एजुकेशन के कई मामले लिए जा रहे हैं। एक मामला उसमें यह है कि जो जहां जीरो एनरोलमेंट है उन स्कूलों को बंद कर दिया जाए। प्रेजेंटली एलिमेंट्री डिपार्टमेंट से जो लिस्ट आई है उसके मुताबिक 99 स्कूल ऐसे हैं जिनको, जिनमें अभी प्रेजेंटली जीरो एनरोलमेंट है। वहां के जो स्कूल हैं उनको बंद करके जो वहां रिसोर्सेज हैं, चाहे टीचर हैं, चाहे डेस्क है, चाहे कुर्सी है, उसको दूसरे स्कूलों में भेज दिया जाएगा। लेकिन इसके अलावा अगर हम पाँच या पाँच से कम बच्चों का देखें तो साढ़े सात सौ स्कूल हैं, लेकिन इसमें भी कैबिनेट में जो मामला जा रहा है उसमें फोर एंड फोर से कम, यानी कि चार या चार से कम बच्चे जिन स्कूलों में हैं, जिन स्कूलों में पांच बच्चे हैं उनको नहीं छेड़ा जाएगा, जिनमें चार या चार से कम है उनको मर्ज कर दिया जाएगा दूसरे स्कूलों में। और दूसरे स्कूलों में मर्जर करती बार अगर यदि ये लगेगा कि बच्चे को वहां तक पहुंचने में दूरी पड़ रही है तो इसके लिए कैब का खर्चा भी सरकार दे सकती है। ये प्रपोजल कैबिनेट में जाएगा, कैबिनेट जो डिसीजन लेगी उस दिन हम उस डिसीजन को आपको बताएंगे। लेकिन दूसरा डिसीजन साथ में क्या है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरा डिसीजन ये है जो अभी होगा, जिसको कैबिनेट में भेजा जा रहा है, कि हेडमास्टर, प्रिंसिपल और सीएचटी सेंटर हेड टीचर ये अपना एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के अलावा स्कूल में डेली एक घंटा क्लासेस लेंगे, एक घंटा क्लासेस पढ़ाएंगे। चाहे आप आधे आधे घंटे का दो पीरियड रखिए या आप तीन पीरियड रखिए, लेकिन एक घंटा मिनिमम आपको पढ़ाना पड़ेगा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के अलावा। तो ये ये मामला भी कैबिनेट में जा रहा है। और जो बाकी चीज़ें हैं वो फिर जो जब 22 तारीख को एजेंडा बनेगा, क्योंकि 21 को मुख्य सचिव विदेश दौरे से वापस आएँगे और उसके बाद जैसे जैसे चीज़ें आगे चलेंगी वैसे वैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी और फिर उस पर बात होगी। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि कैबिनेट में मामला जाने के बाद बाकी चीज़ों को लेकर जैसे सेब का समर्थन मूल्य बढ़ाना है कि नहीं, ये भी मामला भी जा रहा है क्योंकि इसको पहले फाइनेंस में भेजा गया था। दूसरी तरफ पहले जो डिसीजन हुआ था उसके मुताबिक एचआरटीसी ने नादौन बस डिपो के आदेश जारी कर दिए हैं, कैबिनेट से इसको मंजूरी मिल गई थी, अब एचआरटीसी की नोटिफिकेशन हुई है। तो ये जो मामले हैं वो हैं। अब अगली बात करेंगे, एक और कैबिनेट सब कमेटी बनी है। ये cabinet sub committee Mukesh Agnihotri deputy chief minister की अध्यक्षता में बनाई गई है। कृषि मंत्री चंद्र कुमार, उद्योग मंत्री हर्षवर्धन सिंह चौहान और टीसीपी मंत्री राजेश धर्माणी इसके मेंबर हैं। एडवाइजर प्लानिंग जो हैं बसु साहब, उनको इसका मेंबर सेक्रेटरी लगाया गया है। कमेटी अपनी रिपोर्ट 15 जुलाई को देगी। देखिए ये अब ये सरकारी सिस्टम का एक तरह से आप हाल देखिए कि 12 जुलाई को नोटिफिकेशन की कमेटी बनाने की और कमेटी जो है रिपोर्ट देगी 15 जुलाई को, तो ये आप समझ सकते हैं ये सरकारी सिस्टम में किस तरह से काम होता है। लेकिन इस कमेटी को जो काम दिया गया है वो कमेटी को काम दिया गया है रिसोर्स मोबिलाइजेशन का। इससे पहले वीरभद्र सिंह सरकार में रिसोर्स मोबिलाइजेशन हर्षवर्धन चौहान देख चुके हैं, अब वो मेंबर हैं कमेटी में और डिप्टी चीफ मिनिस्टर चेयरमैन हैं। लेकिन जो ऑफिशियल गजट में, इलेक्ट्रॉनिक गजट में आज नोटिफिकेशन हुई है और 20 तारीख को नोटिफिकेशन हुई है 20 जुलाई को, और 15 जुलाई को इनको रिपोर्ट देने को कहा गया है। तो ये एक जो अटपटी चीज़ है वो आपके सामने है। अब बात करते हैं इसके बाद सीएम दिल्ली जा रहे हैं। देखिए 25 जुलाई को कैबिनेट की बैठक है, 26 और 27 को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू दिल्ली में होंगे। दरअसल नीति आयोग की गवर्नर गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग है। गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग में सभी मुख्यमंत्रियों को ही बुलाया जाता है, इसीलिए सीएम को इस मीटिंग में बुलाया गया है। और 25 की कैबिनेट के बाद ये दिल्ली का दौरा होगा। इसमें बाकी सारी चीज़ों को भी चीज़ें होंगी कि क्या इस दौरे के दौरान बाकी चीज़ें रहती हैं और नीति आयोग में क्या एजेंडा लेके हिमाचल जाता है, क्योंकि इससे पहले सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन को एक मेमोरेंडम दिया गया है। उसके बाद जो प्री बजट कंसल्टेशन बुलाई गई थी निर्मला सीतारमन में, उसमें भी सात पॉइंट्स वहां रखे गए थे राज्य की तरफ से। उसके बाद मुख्यमंत्री ने दिल्ली जाके अलग अलग मंत्रालयों में मिलकर अपनी बात रखी है और 23 जुलाई को केंद्रीय बजट आ रहा है। इस बजट से पहले, इस बजट के इमीडिएट बाद 27 जुलाई को नीति आयोग गवर्निंग काउंसिल की बैठक है, इसीलिए इसमें पता चलेगा कि राज्य सरकार क्या मामले इसमें लेकर जाती है।
अब जो हायर ग्रेड पे को लेकर हलचल है उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, हायर ग्रेड पे को लेकर आपको आपने हमने बताया था कि एक नया संगठन बना है himachal pradesh उच्च वेतनमान वंचित कर्मचारी महासंघ। इसके जो सदस्य हैं सुरेंद्र नड्डा ये अध्यक्ष, और जो ये अध्यक्ष हैं इसके, और आगे जो लोग हैं इसके साथ, इनके साथ काफ़ी लोग आए थे, जिसमें महासचिव रविंद्र शर्मा, कोषाध्यक्ष चित्र ठाकुर, वरिष्ठ उपाध्यक्ष महेश ठाकुर, ये सभी लोग मिले। 200 के आसपास कर्मचारी थे। ये मुख्यमंत्री से इन्होंने मुलाकात की है और इन्होंने ये कहा है कि जो लोग जयराम सरकार के समय जो हायर ग्रेड पे दिया गया था, राइडर की जो शर्त बीच में आ गई थी उसके कारण जो लोग इससे छूट गए हैं उनको भी ये लाभ दिया जाए, क्योंकि वेतन विसंगति क्रिएट हो गई है। ये ज्ञापन देने के बाद मुख्यमंत्री ने इनका ज्ञापन जो है वो अपने सेक्रेटरी को दे दिया और ये कहा कि इसमें नोटिफिकेशन कैसे करनी है, फाइनेंस के साथ क्या डिस्कशन करनी है, इस इसको जल्दी प्रोसेस किया जाए। अब ये कब होता है, कैसे होता है, वो बात अगली है, लेकिन ये दूसरी बार ज्ञापन दिया गया है। इससे पहले भी ये लोग ज्ञापन देने आए थे और उस वक्त मुख्यमंत्री ने कहा था कि वो पहली बार इस तरह के नाम सुन रहे हैं एसोसिएशन का, जहां जिसका नाम लिखा है उच्च उच्च वेतनमान वंचित कर्मचारी महासंघ। तो अब इसमें होता क्या है वो आने वाला समय बताएगा, लेकिन इन्होंने दूसरी बार अपनी मांग जो है मुख्यमंत्री के सामने रजिस्टर की है। इसके बाद टाइम स्केल पर एक ऑर्डर हुआ है, उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, एजुकेशन डिपार्टमेंट ने स्कूल लेक्चरर्स के मामले में पे फिक्सेशन जो पहले कुछ गलत हो गई थी उसमें एक ऑर्डर किया है, और ऑर्डर ये किया है कि जो जो the pay of lecturers hereby fixed under the provision of assured career progression scheme चार नौ चौदह, जिसको हम टाइम स्केल कहते हैं, on notional basis up to eight eight two thousand twelve and on actual basis with effect from nine eight two thousand twelve. आठ आठ दो हज़ार बारह तक नोशनल बेसिस सिर्फ कागजों में मिलेगी, नौ आठ दो हज़ार बारह से एक्चुअल बेसिस पे मिलेगी। A C P S benefit if any granted on the basis of different earlier date of regularization stands withdrawn. इससे पिछली डेट को जो ए सी पी एस दी गई थी फिक्सेशन के दौरान, उसको हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने विड्रॉ कर लिया है, वापस ले लिया है। The above benefit is subject to the verification by the audit. If any recovery is pointed out later on, the official will have to refund the whole amount in lump sum. An undertaking to the effect may be obtained and be got pasted in the service book of the individual. मतलब जिनको ये विड्रॉ किया गया है, जिन लेक्चरर्स का, उनको ये अंडरटेकिंग देनी होगी कि अगर उनको एक्स्ट्रा पैसे मिल गए होंगे तो वो विड्रॉ हो, रिफंड करने पड़ेंगे उनको, और वो जो अंडरटेकिंग देगी वो देंगे, वो उनकी जो, जो एसीआर है उसमें पेस्ट की जाएगी ताकि फ्यूचर में भी रिकॉर्ड रहे। तो ये आज की जो टाइम स्केल को लेकर ऑर्डर था वो था।